हलो एभरीवन, तो आज हम लण करने वाले है words and their foods. So let's start. चिकन का food होता है grains. क्रेन का food होता है insects and seeds. डब का food होता है sunflower herds and grains. डक का food होता है insects. इंसेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इंसेक्ट्स and fruits, peacock का फूड होता है, grains and fruits, penguin का फूड होता है, fish, pingen का फूड होता है, grains, swan का फूड होता है, fish and grains, parrot का फूड होता है, green chili, वल्चर का फूड होता है इंसेक्ट्स पीहन का फूड होता है फ्रूट एंड ग्रेंस पार्ट्रिज का फूड होता है ग्रेंस क्वैल का फूड होता है ग्रेंस स्पैरो का फूड होता है ग्रेंस नाइटिंगल का फूड होता है इंसेक्ट्स कुकू का फूड होता है केटरपिलर एंड इंसेक्ट कॉक का फूड होता है ग्रेंस एंड वर्ग्स हैन का फूड होता है ग्रेंस एंड वर्ग्स राविन का फूड होता है फ्रूट एंड ग्रेंस हॉक का फूड होता है स्नेक स्वैलो का फूड होता है ग्रेंज बुटपैकर का फूड होता है सनफ्लावर हसीड मैकपाई का फूड होता है ग्रेंज वर्ड का फूड होता है ग्रेंज टर्की का फूड होता है सीड्स एंड ग्रेंज हमिंग वर्ड का फूड होता है Plant nectar, Grouse का فूड होता है Fruits, Pelican का फूड होता है Fish, Manna का फूड होता है Insect and fruit, Kingfisher का फूड होता है Insect and Fish, Kiwi का फूड होता है Worms, Canary का फूड होता है seed, hiron का food होता है fish and insect, mullard का food होता है worms, ostrich का food होता है plants, rain का food होता है peanut, flamingo का food होता है plant and seed, kawkato का food होता है fruit and insect, weaver bird का food होता है insects, thrust का food होता है mealworms, pivot का food होता है insects, lark का food होता है fruit and insect, dreck का food होता है insects, guinea fall का food होता है grains and insects तो गाइस अगर यह वीडियो आपको थोड़ी से भी यूच्वल लगयो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत थेंक यू